तेरर इन रिपीटेड मैजर्मेंट तो यह आज का टॉपिक है रिपीटेड मैजर्मेंट मतलब जब हम कोई मैजर्मेंट करते हैं जैसे बर्नियर कैलिपर या फिर स्क्रू गेज जो सिंपल हैं तो अगर मांदो आपको किसी वायर का डायमीटर निकालना है तो आपको कम से कम पाज बार उसकी रीडिंग लेना चाहिए अलग-अलग प्रॉस सेक्शन पर ठीक है न फोर एक्जांपल यहां पर मैं कुछ मैजर सबस्क्राइमेंट ले रहा हूं और उसके बाद फिर अपन रिजट को कैसे रिपोर्ट करेंगे एरर का का कैलकूलेशन कैसे करेंगे तो वो सारे टर्म इन अब यहां पर आएंगे तो फूर एक्जांपल हम यहां पर किसी वायर का डायमीटर या लेंध अपन किसी मांदो क की लेंथ है या की वाइट आपने लिया और इसके लेंथ आप मैजर कर रहे है और इस की वाइट की लेंथ आप पर नियर कैलिपर का यूज करें के लिख रहे है नाओ इस एनी की वाइट लेंथ आप यूवाइट लेंथ आप क्यूवाइट इस मैजर यूजींग इसमैजर रिजिंग वर्नियर कैलिपर भी सी मतलर वर्नियर कैलिपर और आपने आप पर पांच रीडिंग लिये L1, L2, L3, L4 and L5 are 5 readings, यह आपने 5 readings लिए यहाँ पर, तो फिर इसकी जो length है उसको लिखोगे कैसे, आपने 5 measurements लिए, 5 readings लिए, So therefore, तो सबसे पहला जाएगा यहाँ पर, mean value या फिर average value, mean value और average value, mean value या फिर average value, इसको लिखते कैसे हैं, लिखने का तरीका क्या है, mean value या average value को, mean value या average value, तो यह L की उपर बार लगा देते हैं, या फिर आप L average ऐसा भी लिख सकते हैं, या फिर एक और symbol हो गया इसके लिए, यह सभी symbol किसके लिए use किये जाते हैं, तीनों जो मैंने यहाँ मैंने किया है, that is for average value या फिर mean value के लिए use किये जाते हैं, ठीक है, अब इसको लिखो के कैसे, mean value को या फिर average value को, तो यह आपको पते ही, सबसे बहुत ही basic part होगे, L average is equals to L1 plus L2 plus L3 plus L4 plus L5 divided by 5 कर दो, तो यह कौन सी value निकल जाएगी, average value निकल जाएगी, मतलब यह जो length आएगी, यहाँ पर average value, आप क्या बोल दोगे, कि इस keyword की length है, यह इसका जो भी answer आएगा, ठीक है न, solve करने पर, जिसको आपन ने क्या लिख दिया है, यहाँ पर, L average लिख दिया है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, फर्दर अब आते हैं पर, absolute error में, यह तो कौन से error होगी, यह तो mean value होगी, यह भी यहाँ पर, जतलब length इसके equal आप लिख होगे, देन, फर्स्ट पेज के बाद अपना वाएँगे, सेकंड पेज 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 प का screen shot ले लो, इस page का screen shot लो, ले लिए, screen shot इस page का, first page का, जल्दी से ले लो screen shot इसका, method धियान रखना, कि stress निकाल रहा है, इसके बाद में question दूंगा, और question को solve करना, तो यह method धियान रखना, mean value है, average value stress है निकाल लिए अपने, second आते हैं अपना, second है अपना, अब आते हैं, second calculation, that is absolute error, absolute error, absolute error, absolute error कैसे निकालते हैं, आपने mean value निकाल लिए, तो absolute error, delta L1, mode लगा दो यहां पर, average value जो आई आपकी, minus first measurement, और उसका mode ले लो, तो यह first absolute error आएगी, मतलब first measurement में absolute error, similarly delta L2, this is absolute error in second measurement, ऐसे लेते जाओ, आपके पास जिते भी measurement हैं, जैसे आपके पास five measurement हैं, तो आप five measurement की absolute error निकाल लो, क्या absolute error negative आएगी, absolute error is never negative, क्या आप mod ले रहे हों यहां पर, और इसकी unit वही रहेगी, जो mean value, जो actual measurement है, वही इसकी unit भी आएगी, चीक है न, unit भी same रहेगी, absolute error की, and same unit has, and same unit as, and same unit as, as that of measurement, measurement की जो unit आएगी, वही unit absolute error की रहेगी, फिर आते हैं, mean absolute error यहां पर, third point, mean absolute error कैसे रहेगी, mean absolute error, mean absolute error, ठीक है, so that is, L average, मतलब आपके जितने भी measurement आए, यहां पर absolute error की उसका mean निकाल दो, आप मौड निकाल, तो mean मतलब there are five measurement, तो यहां पर हो जाएगा, delta l1 mod plus delta l2 mod plus, up to delta l5 mod, और कितने से divide कर दोगे, इसको five से divide कर दोगे, तो यह क्या निकाल जाएगा, यहां पर mean absolute error निकल जाएगी, तो mean absolute error आप इस तरह से calculate करते हैं, ठीक है, next, page number three पर जा रहा हूं, मैं भी, इस page का screen sort ले लो जल्दी से, page number three पर, इस page का screen sort लो, फिर page number three पर, तो absolute error का calculation का तरीक ही और थर्ड जाएगा, आपका, क्या करोगे अब थर्ड रिलेटिव एरर एंड परसेंटेज एरर तो next measurement आपको यह है, that is, relative error, relative error, relative error, relative error कैसी होती है, that is mean absolute error divided by mean value, यह जो answer आएगा, यह relative error रहेगा, and fifth होता है, percentage error, percentage error कैसे निकालते हैं, तो जो relative error आया है आपका, उसी में आप hundred का multiply करते हो, तो यह क्या निकल जाएगा, आपका percentage error निकल जाएगा, तो दो तरीके रिजल्ट रिपोर्ट करने के, एक तो आप absolute error के टर्म पे भी रिजल्ट को रिपोर्ट कर सकते हो, percentage error के टर्म पे, तो देर्फोर लेंथ आपका रिजल्ट कर दो यहां पे, तो दूसरा जो तरीका है, आप क्या लेख दो यहां पे, यहां पे लेख दो परसेंटेज एरर यहां पे आप डाल दो, तो क्यूवइड की लेंथ को आप दो तरह से एक स्पेस कर सकते हैं, एक absolute error के टर्म पे और एक percentage error के टर्म पे, ठीक है न, तो इस page का screenshot लेंगे, और मैं अगले page में आप लोगों के लिए question दे रहा हूं, उस question को आपको solve करना है, ठीक है, इस page का screenshot लेंगो जल्दी से, relative error मतलब absolute error divided by mean value, परसेंटेज के उपर वाला भी second page भी लेना है, अब मैं question दे रहा हूं, numerical data वाला, उसको आपको solve करना है, यह page number 2, page number 1 पर यहां पर data लेख दे रहा हूं, page number 1 पर और यह जित तरह से अपने calculation किये है, तो calculation आपको करना आप यहां पर ठीक है, जैसे यह दिया हुआ है, screen black आरी sir, नहीं ना बेटा, बाकी बच्चों को भी आ रही किया, no sir, no sir, refresh कर दो अपने network को, तो यहां पर मैं एक example ले रहा हूं, जैसे यह क्योगोईट की लेंथ, तो यह जो लेंथ आ रहे हैं आपने 5 measurement आया यहां पर जैसे 5.12 cm दूसरा वाला आ गया यहां पर, suppose 5.14 cm तीसरा measurement आया आपका 5.13 cm, 4th measurement आया 1.56 cm and 5th measurement आया 5.15 cm, समझ गए तो यह 5 measurement आया आपके तो अब क्या करना यहां पर आपको इन measurement का use करके, find absolute error and percentage error in measurement. इस measurement में आपको absolute error और percentage error निकालना है और length को रिपोर्ट करना है कि इसकी वाइट की length इतनी होगी, question समझ गए, तो सबसे पहले आपको average value निकालना पड़ेगा, कितनी आईगी average value 5 measurement से, ठीक है, second आपको क्या निकालना है यहां पर, फिर absolute error यह देखो तरीका क्या है absolute error निकालने का, उसके बाद आपको क्या करना mean absolute error निकालना है, फिर relative error निकालना और percentage error निकालना है, ठीक है तो यह method अपनने सीखे तो चलो फट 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 fan copy निकालो, और in reading के according आप पूरा calculation करो फिर से, यह जो reading लिखाऊ मैंने, 5.12, 5.14, cm में सभी reading हा, and then 5.13, 5.16 and 5.15, समझ गई कि नहीं? अरे भाई समझ गई? अलो, समझ गई है पूरा? अलो, यह सर, तो मैं पहले वाले डेटा को चेंज कर दे रहा है, यहां पर 5.17 कर देता हूं, ठीक है चलो, अभी फटा-फट निकालो आप लोग, पूरा measurement निकालो, मतलब पूरा mean value, सब कुछ copy pen निकालो, आपके पास 5-minute का टूरा, आपके पास जो reading दी हुई है ना, reading क्या-क्या है आपके पास में यहां पर एक 5.17, 5.14, 5.13, 5.16, 5.16 and 5.15 cm, तो सबसे पहले अपन यहां पर इसका average value निकाल लेते बिटा, इसी page पर देखो मैं average value निकाल रहा हूं, और उसके बाद में फिर एक बार और screen sort आप लोग ले ना, पहले तो मैंने method बता दिया और इसी method के सामने में अब यह calculation करके बता रहा हूं, So what is L1? 5.17 plus 5.14 plus 5.13 plus 5.16 plus 5.15 divided by 5 और इसको solve करोगे तो answer आएगा 5.15 cm, नहीं तो solve करके देख लो यह ना, बैसे भी 5.15 के बाद 5.16 रीडिंग है और 5.17 रीडिंग है, और 5.13 है और 5.14 है तो यह direct observation से पता चल गए कि इसकी जो average value आएगी, that is 5.15 cm ही रहेगी, आप calculation कर लो, उनको सबको add कर दो और 5 से divide कर लो, exact answer is 5.15 cm, ठीक है, समझ गए? अलो, समझ गए यह average value कैसे निकाले आपने? तो average length is, comes out to be 5.15 cm, ठीक है, यह average length आगी इस measurement के, okay, so this is the average length, next फिर आप देखोगे अभी, mean value हाँ, mean value या फिर average value की आगई अभी, next calculation आपका आएगा, absolute error के लिए, तो यह absolute error इस तरह से आएंगी बेटा, आपके पास यह 5 measurement दिख रहे थे यहाँ पर, अब absolute error calculate करो, absolute error in first measurement, mean value कितना है, 5.15 minus, first वाली reading थी 5.17 cm, तो जब आप इसको solve करोगे, तो answer कितना आजाएगा यहाँ पर, negative नहीं आएगा ना बेटा क्योंकि मॉड है ना, तो negative कैसे आएगा, 0.02 cm, ठीक है, फिर second वाली value आप देखोगे, मॉड के अंदर, mean value है, 5.15, second measurement या second reading था आपका, 5.14 cm, तो यह आएगा, second value value, 0.01 cm, negative नहीं आएगा ना, उपर ही लिखा, देखो, absolute error is never negative, क्योंकि आपने क्या लिया, वहाँ पर mod लिया, फिर similarly, third measurement में, आजाएगा, 5.15 minus, third measurement आपका है, 5.13 cm and after solving this comes out to be 0.02 cm, fourth measurement 5.15 minus 5.16 cm, this is again 0.01 cm and fifth measurement, 5.15 minus 5.15 cm, so this is 0 cm, ठीक है ना, तो यह आपने पांचों मेजर्मेंट लिये, absolute error के, absolute error की 5 value आपका, minus में नहीं आएगा कभी भी ध्यान रखना है, ठीक है, minus में नहीं आएगा, so this is delta L1, second one is delta L2 mod के अंदर, then delta L3, means absolute error in third measurement, then absolute error in fourth measurement, and then absolute error in fifth measurement, समझ गए की नहीं तो यह पांचों measurement के आपने absolute error निकाल लिये, इसके बाद क्या निकालना आपको mean absolute error निकालना है, so mean absolute error बहुत आसान है बहुतकी निकालना, जो पांचों measurement आए थे, उन पांचों measurement पांचों measurement को आप add कर दो, 0.02 plus 0.01 plus 0.02 plus 0.01 plus 0.00 whole divided by 5 so the answer becomes 232516 0.06 upon 5 cm so mean absolute error comes out to be after further simplification 0.01 2 cm so this is coming mean absolute error 0.02 cm but see whatever measurement is here that decimal is 2 digits so we have to write the error to 2 digits so we have to write how did 5 2 come out? Jivida where is 5 2 coming out? how is it coming out? how is it coming out? how is it coming out? 1 2 coming out, right? 1 2 coming out, right? let's see calculate it well we have to write the whole measurement that is the decimal to 2 digits so mean absolute error also you can write the decimal to 2 digits so 0.01 cm is the mean absolute error and you can remove 2 you can remove round off then now we are going to page number 3 we are going to be just now we are going to be right now first of all we are going to be relative error so relative error which is the same here somebody has also given the answer relative error okay relative error means 0.01 cm divided by or here relative error 0.012 divided by 5.15 relative error there will not be relative error there will not be relative error there will not be when you report results or absolute error or percentage error error so you can solve relative error so and then 100 multiply so percentage error will not be just here percentage error 0.012 divided by 5.15 into 100 so the percentage error is 1 0.012 0.012 2 divided by 5.15 divided by into 100 so this is 0.0 percentage error of 1 decimal 1 1 1 1 1 1 1 1 1 percentage error किता लेख सकते, 0.2% लिख सकते, ठीक है न, ठीरी ठीरी लिखने का ऐसा है नहीं, और लेग भी दोगे तो इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा, मतलब, ठीक है न, so what is the answer reporting of result length of cuboid is reported as 1.515 centimeter and then plus minus absolute error कितनी आई कितना 0.01 centimeter या फिर आप क्या लेख सकते इस ही गो 5.15 centimeter plus minus what is the percentage error in this measurement plus minus 0.2 percent तो यह समझ गए आप लोग बेटा किसी को कोई डाउट यह पूरा measurement में ने यहां पे लिया है किसी को कोई डाउट है result reporting कैसे करते हैं किसी भी measurement में किसी भी experiment में कोई डाउट है क्या अलो no sir समझ गए अभी result को कैसे report करते हैं अभी अभी मैं पूरा आप लोगों को दिखा रहा हूं आप लोग पूरा वहां से screenshot लें फर्स्ट पेज से ठीक है और अब मैं एक और question देता हूं उसको आप लोगों को यह निए भास्त पेज अभी अभी आएगा अभी देखो अभी देखो अभी 2nd page दिखाऊं कि 1st page दिखाऊं दुबार सिर्फ पेज सर्फ पेज सर्फ पेज फेज पेज पाइए लोग 1st page देखाऊं ठीक है पेज सर्फ पेज सर्फ ले लिये 2nd page का इस दिखाऊं पेज सर्फ तो यह एरर का कैलकुलेशन कैसे करते हैं समझेगा आप लोग अभी रिलेटिव एरर परसेंटेज एरर है और उसके वाद रिजल्ट को कैसे रिपोर्ट करते हैं अब मैं कुस्चन दे रहा है इसको आप लोग उनको ट्राई करना फटाफट करना लेकिन ट्राई पांच मिनिट की टाइम रहेगा यह थर्ड पेज यहां तूर अभी फोर पेज अब इसको मैजर करना आप लोगा पुस्चन ले रहा है अपन अभी नाप यह थे आइम पिरियर और शीम्पल पेंडूलम ताइम पिरिएड और सिंपल पेंडूलम यूजी इस टॉप पॉज इस मैंजर देश ठीक है ताइम पिरिएड यहां पे आ रहा है कुछ हां तो पॉइंट वन सेकंड फिर 2.2 सेकंड फिर है 2.0 सेकंड 1.9 सेकंड 1.8 सेकंड क्या निकालना आपको find mean value and absolute error A B Error मतलब Absolute Error Absolute Error and Percentage Error समझ गए न? question and report the result and report the result and report the result and report the result so mean value of time period is 2 second mean value time period average value Sir, this is a disturbance mic mute T1 plus T2 plus T3 plus T4 plus T5 5 reading divided by 5 10 reading रहती ही तो 10 से डिवाइट कर देते और आप अगर data को observe करो तो data कुछ इस तरह का दिया मैंने अगर देए कि तू सेक्ट कर अगर इस का आएगा इसका अंसर आगर 2.1 प्लस प्लस 2.2 तो सेकेंट ठीक है इस दा मीर टाइम पीरियर यह आवरेज टाइम पीरियर आया हाँ देखते हैं तेलेटी विन इकाल लिया किसी बच्चे ने उसके बाद आएगा सेकेंड यहां पर रिलेटीव एरर इन अगले पेज पेज पे तो रिलेटीव एरर इन फर्स्ट मेजरमेंट यह किसके बराबर जाएगा यहां पर डेल्टा टी वन का मॉड इक्वल्स तू 2.0 minus 2.1 second equals to 0.1 second ठीक है फिर रिलेटीव एरर इन second measurement equals to 2.0 minus 2.2 second यहां जाएगा 0.2 second yes then absolute error in third measurement 2.0 minus 2.0 absolute error in third measurement is 0.0 second absolute error in fourth measurement 2.0 minus 2.0 sorry 1.9 0.1 so this is 0.1 second and t5 delta t5 absolute error in fifth measurement 2.0 minus 1.8 second is 0.2 second ठीक है तो इसार बेल्यूस अब आपको क्या करना यहां पर अब मीन एपसिल्यूट एरर निकाल लो अब मीन एपसिल्यूट एरर किरती आएगी तो यहां पर जाएगा अब मीन एपसिल्यूट एरर मतलब यह इस तरह से आप लिखोगे तो सभी को एड कर दो 0.1 प्लस 0.2 प्लस 0.0 प्लस अगें 0.1 प्लस 0.2 ट्यूट वार 5 आंसर एगा सेकंड में तो इक सादाएगा 336 0.6 एडिवार 5 इक वस्तू 0.1 0.1 बाट वन ग्लाइग तो आप इसको लिख सकते हो 0.1 सेकंड समझ कैना क्लियर हो गए निकालना और फिर यह अगले पेज पे देंडिक नम्बर 6 और उसके बाद परसेंटीज एरर कैसे लिखते हो जेन रिलेटीव ए रविए हम कि रिविए इडियर कि इन पिरियर कि रिलेटिव इन टैइम पिरियर इन टाइम पिरियर कि डिप्रीड एप सिंडेश्य और डिवाइड डिवाइड वाम इन वैल्लम टू पहले पूरा divided by 2.0 second तो इसकी कोई unit नहीं आएगी बेटा इसको आप solve कर दोगे तो यह निकल जाएगा आपका relative error ठीक है answer निकाले थे किसी ने relative error का किपना answer आ रहा था 0.12 divided by 2.0 so this is 0.06 और उसके बाद इसमें कोई unit नहीं आएगी हाँ अब फिर क्या निकाल दोगे percentage error then पेटा माइक म्यूट कर लो माइक म्यूट कर लो percentage error percentage error मत्दा relative error में आप 100 का multiply कर दो तो percentage error निकल जाता है 0.06 इंटो 100 is equals to 6% आ गया okay तो आप अब अपन क्या कर सकते हैं यहां पर रिजल्ट को रिपोर्ट कर सकते हैं so time period of the simple pendulum is comes out to be result reporting क्या जाएगा time period of simple pendulum pendulum is 2.0 second plus minus absolute error किते आई थी 0.1 second समझ गया और यह तो फिर एक और तरीका हो गया 2.0 second plus minus 50% is measurement 6% चीक है तो यह दौनों तरीके स्लिक सकते हो पर्सेंटेजर की कोई unit नहीं होती है ध्यान दखना अब अब मुझे बताओ किसी को कोई डाउट है के यह जो पूरा प्लस माइनस करके लिखना पड़ता है मतलब इस आंसर में इतने की गढ़बर हो सकती इतना ज्यादा हो सकता यह मतलब होता है कभी भी जो रिजल्ट होते वो इसी तरह से लिखे जाते हैं जैसे अगर आपका प्लस माइनस लिखते ऐसा उसके बगर होते ही मतलब कभी भी कोई भी मैजर मेंड बिना एरर के होई नहीं सकता है तो इसी तरह से लिखा जाता उसका इस लिए अभी क्लियर हो गया तो मैं इसके बात अभी फिफ फिफ पेज दिखा रहा हूं अभी फिफ पेज देखो तो यह फिफ पेज है जिसमें अपन ने क्या मैजर किया था अब यह फोर्ट पेज का ले लो बाकी के तो मैंने पहले ही देखा दिया था आप लोगों को ठीक है